Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आ गई हूँ एक न्यू रीडिंग के साथ। आज की रीडिंग का टॉपिक रहने वाला है ईश्वर का संदेश आपके लिए क्या है, ईश्वर आपको क्या संदेश देना चाहते हैं। हमारा फर्स्ट कार्ड है जस्टिस, सेकंड कार्ड है एट ऑफ सोर्ड्स, हमारा थर्ड कार्ड है टू ऑफ कप्स एंड हमारा लास्ट कार्ड है एस ऑफ वैंड्स। तो गाइज़ मैं यहाँ देख पा रही हूँ कि ये जस्टिस का कार्ड जब भी मैं रीडिंग करती हूँ ये बार बार मेरे सामने आता है ये कार्ड। मुझे लगता है कि ये साइन है इस बात का कि हमारे साथ सब कुछ अच्छा होने वाला है। ईश्वर, गॉड, अल्लाह ताला हमारे साथ सब कुछ बहुत अच्छा करने वाले हैं। मुझे यहाँ ऐसा लगता है कि आप में से कुछ लोग बहुत ज़्यादा स्टक एनर्जी में हैं, बहुत ज़्यादा बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं। एट ऑफ सोर्ड्स हमें बता रहा है कि आप लोग निकलना चाहते हैं उन सिचुएशन से जो आपको दर्द दे रही हैं, तकलीफ़ दे रही हैं, फिर भी आप उन सारे दुख से, दर्द से ख़ुद को निकाल नहीं पा रहे हैं। आपको लगता है कि जैसे किसी ने आपको बांध दिया है, आप उस कंडीशंस में ख़ुद को पाते ही नहीं हैं जहाँ से आप कुछ नया सोच सकें या कुछ नया ट्राई कर सकें। बट ईश्वर आपसे यही कहना चाहते हैं, टू ऑफ कप्स का कार्ड हमारे पास है कि उन्होंने आपके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ के द्वार खोल रखे हैं, आपके लिए न्यू लव आने वाला है। आपको ज़रूरत है बस इस स्टक एनर्जी से बाहर आने की। आपको ख़ुद को एकदम फ्री छोड़ देना है। जैसे चिड़ियाँ होती हैं ना, आसमान में उड़ती हैं, उन्हें डर नहीं होता ज़मीन पर गिर जाने का, बस वो तो ऊंचाइयाँ ही ऊंचाइयाँ छूती चली जाती है। बस उसी तरह आपको भी अपनी लाइफ जीनी है। ये नहीं सोचना कि कल क्या होगा या परसों क्या हुआ था आपकी लाइफ में, बस प्रेजेंट में जीना है और बहुत खुल के जीना है। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी लाइफ में न्यू पार्टनर आने वाला है, वो आपको बहुत प्यार भी देगा और मुझे लगता है कि आप लोग एक न्यू शुरुआत करेंगे अपने करियर में हो या फिर अपनी लव लाइफ में हो या फिर जीवन का कोई भी ऐसा मुकाम जहाँ जो आप पाना चाहते थे वो सारा ही मुझे लगता है कि ईश्वर ने आपके लिए खोल कर रख दिए हैं वो सारे द्वार। यहाँ पर ट्रू लव आता हुआ नज़र आ रहा है, टू ऑफ कप्स, एकदम पैशनेट लव जो आपको इतना अच्छा फील कराएगा ना कि आप सारे दुख दर्द जो भी आपको पास्ट में मिला था, जो भी एक्स ने आपके साथ किया था, जो भी बुरा किया था ना, ईश्वर चाहते हैं कि वो सब कुछ आप भुला कर एक नई शुरुआत करें। अपने न्यू पार्टनर के साथ हो या पुराने पार्टनर के साथ हो, बस इस स्टक एनर्जी से बाहर आ जाएं। ईश्वर तो आपको जस्टिस देने के लिए तैयार बैठे हैं। ईश्वर तो बस आपको जस्टिस देना चाहते हैं। वो चाहते हैं आपकी खुशियाँ, कि बस आप खुश रहें। यहाँ देख पा रही हूँ कि कुछ लोग किसी फ़ैसले का इंतज़ार कर रहे थे या फिर किसी की हाँ या ना का इंतज़ार कर रहे थे, तो मुझे लगता है कि उसकी ना हाँ में बदलने वाली है। जिसने भी आपको पास्ट में रिजेक्ट किया था, अब वो ख़ुद आएगा आपके पास और आपसे माफ़ी मांगेगा, गिड़गिड़ाएगा आपके प्यार के लिए, क्योंकि उसको एहसास हो चुका है, ईश्वर ने उसको एहसास करा दिया है कि उसने आपके साथ बहुत गलत किया है।
अब आपकी लाइफ में एक नई शुरुआत होगी, न्यू बिगनिंग होगी। अब आप इस छोड़ते हैं ईश्वर कि आप किसके साथ अपनी नई शुरुआत करना चाहते हैं, आपके एक्स के साथ या फिर आपके नेक्स्ट के साथ। तो ये ईश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि मैं आपको जस्टिस देना चाहता हूँ, आपको प्यार देना चाहता हूँ। बस इस स्टक एनर्जी से बाहर आ जाएं, क्योंकि आपके लिए खुशियों के दरवाजे ईश्वर ने खोल दिए हैं।